नमस्कार दोस्तों, पेश है film review the greatest hits, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर प्रसारित स्ट्रीम हो रही है। यह एक रोमांस time travel और दुख को कम करने वाले चरित्र पर आधारित एक कहानी है। मुख्य कलाकार है Lucy Boynton, Justin H Min, David Corenswet, Austin Crute. निर्देशक है नेड बेंसन। निर्देशक नेड बेंसन की लॉस एंजलिस पर आधारित फिल्म एक शोकाकुल गम में डूबी एक नायिका के बारे में है, जो संगीत के माध्यम से खुद को ठीक करती है। फिल्म दर्द से मन को सुन्न करने वाली उदासी से एक आशा की ओर बढ़ती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक पूरा देखना। कहानी में बताया गया है कि फिल्म की हीरोइन के बॉयफ्रेंड की एक रोड एक्सीडेंट में मृत्यु हो गई है और इस कारण वह दुख और अकेलेपन में उदास जीवन व्यतीत कर रही है। तभी अचानक एक दिन कुछ संगीत सुनते हुए वह time travel कर समय में पीछे चली जाती है और अपने बॉयफ्रेंड से कुछ क्षणों के लिए मिलती है। तब वह उसे बचाने और समय परिवर्तित करने की कोशिश तो करती है, परंतु ऐन वक्त पर वह समय में वापस आ जाती है। ऐसा उसके साथ कई बार होता है। इस बीच उसकी मुलाकात दूसरे कैरेक्टर से होती है। इसके माता पिता का भी देहांत हो गया है और यह लड़का भी दुख में है, उदासी है और अपने माता पिता को याद करता रहता है। तब दोनों मिलकर अपने दुख को कम करने और जो समय निकल चुका उसे भूलकर आगे बढ़ाने और अपने सगे संबंधियों को मृत्यु पर होने वाले दुख को भूलकर उनके साथ बिताए गए अच्छे समय को याद करने के साथ जिंदगी में आगे कैसे चले और फिर दोनों में प्यार कैसे हो जाता है, यही इस फिल्म का मूल मूल सारांश है। तो दोस्तों, यहाँ एक रिक्वेस्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिल्म इस बात पर ज्यादा जोर नहीं देती कि time travel कैसे और क्यों हो रहा है। time travel हो भी रहा है या सिर्फ हीरोइन अपने मस्तिष्क में, सपने में सिर्फ समय पर पीछे जाती है, यह इस फिल्म में स्पष्ट नहीं किया गया, जो कि कुछ अजीब सा तो लग सकता है, परंतु इमोशनल लेवल पर आप इससे ज्यादा प्रभावित नहीं होते हैं। एक्टिंग की बात करें तो बॉयटन हैरियट के रूप में तुरंत आपको उसके दुख में खींचती है। वह और डेविड कोरेंसवेट के मैक्स ने सही जोड़े के अतीत में आधार तैयार किया। सुपरमैन अभिनेता को हैरियट की यादों के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन वह आदर्श प्रेमी की छवि का एक व्यक्तित्व बनाने का अच्छा काम करता है, जिसे याद किया जाएगा। बॉयफ्रेंड के रूप में डेविड ने भी ठीक काम किया है, जो हैरियट को उसके दुख से धीरे धीरे बाहर करता है और खुद भी अपने इमोशन और दुख को कंट्रोल कर सामान्य जीवन की तरफ कदम बढ़ाता है। फिल्म की कहानी बहुत प्रिडिक्टेबल है और कोई बहुत अचानक से आने वाला परिवर्तन नहीं आता है, इस कारण आपको कुछ बहुत एक्साइटमेंट सा नहीं दिखता। फिल्म उन दर्शकों से जरूर बहुत गहरे रूप से कनेक्ट होती है जिन्होंने अभी हाल के वर्षों में अपने किसी सगे संबंधी या प्रेमी, पति पत्नी को खो दिया और उनकी याद के बीते हुए समय में आप सुख प्राप्त करते हैं और वर्तमान में शायद दुखी है। यह फिल्म बताती है कि जो गुजरे समय में हो चुका उसे बदलना तो मुमकिन नहीं है, परंतु उसे दुख को काम करते हुए मृत व्यक्ति के साथ बिताए गए अच्छे समय को याद करते हुए जीवन में आगे बढ़ना भी जरूरी है। यह फिल्म आप एक बार जरूर देख सकते हैं। यह फिल्म आपका हल्का फुल्का मनोरंजन करती है। जिन लोगों को रोमांस के साथ हल्की फुल्की फिल्म देखना पसंद है, उनको यह फिल्म जरूर पसंद आएगी।
आप यह फिल्म पॉपकॉर्न खाते हुए वीकेंड पर अपने दोस्तों और परिवार के साथ देख सकते हो। तो अगर आपने यह फिल्म देख लिया है disney hotstar पर तो कमेंट करके हमें बताओ आपको यह फिल्म कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।
हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे अन्य वीडियो भी देखें। चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।